नमस्कार, आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बनाएँगे कटहल के बीज की सब्ज़ी जो झटपट बनकर तैयार हो जाएगी और खाने में उतनी ही स्वादिष्ट होगी। तो चलिए बनाना शुरू कर।
पके कटहल की बीज की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम पके कटहल का बीज लिया है, जो हमने हाफ़ करके इसे छील लिया है। हमने चार बड़े साइज़ के प्याज को तरह से कट करना है, जैसे हम सलाद में खाते हैं उसी प्रकार का कट करना है। ये थोड़ा पतला होना चाहिए, बहुत मोटा नहीं होना चाहिए। और इसी प्रकार मैंने एक आलू को भी कट कर लिया है। जैसे मैंने प्याज को कर, कट किया था, सेम उसी साइज़ में हमने आलू को भी कट किया है। और यहाँ पर मसालों में हमने लिया है एक स्पून हल्दी पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर, एक स्पून लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। एक मैगी मसाले का पैकेट लिया है, थोड़ी सी दालचीनी ले ली है, थोड़ी सी जावित्री ली है और एक स्पून खड़ी धनिया ले ली है और एक स्पून जीरा लिया है और थोड़े से काली मिर्च ले ली है और यहाँ पर हम तीन लहसुन की गांठ का यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे हमने मीडियम फ्लेम पर एक कुकर को गर्म कर लिया है। अब हम इसमें तेल डालेंगे। तेल हम सरसों के तेल का यूज़ कर रहे हैं। लगभग एक बड़ा स्पून मैंने तेल डाला है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें सारे खड़े मसाले डालेंगे। जब सारे खड़े मसाले चटकने लगे तब हम गैस फ्लेम को ऑफ़ करके कुकर को गैस के नीचे उतार लेंगे। अब हम इसमें स्लाइस की हुई प्याज को डालेंगे। प्याज हमें चारों तरफ़ फैलाकर डालना है। देखिए इस तरीके से मैंने आधी प्याज को ही इसमें डाला है। अब हम इसमें जो हमारे पास कटहल के कोवे के बीज रखे हुए हैं, इसके ऊपर उसको डालेंगे। मैंने यहाँ पर सारे कटहल के बीज को डाल दिया है। अब इसके बाद हमने जो स्लाइस की हुई आलू रखी हुई थी उसको डालेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक स्पून हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं तीन लहसुन की गांठ। इसके बाद हमारे प्याज की स्लाइस जो बची हुई थी उनको हम फैला कर रख देंगे। हमने प्याज की स्लाइस अच्छे से कवर करके रख इसमें डाला हुआ है। अब हमने जो लहसुन की कलियाँ ली हुई हैं उनको ऐड कर रहे हैं। इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक हमें चारों तरफ़ फैलाकर डालना है। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके इसे गैस पर चढ़ा देंगे। गैस पर हमने कुकर को चढ़ा दिया है। गैस हमारी मीडियम फ्लेम पर है। हम इसमें एक सीटी आने तक वेट करेंगे। मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने के बाद हमने कुकर को नीचे उतार लिया है। अब हम इसमें खोलकर मैगी मसाला ऐड करेंगे और हम एक स्पून की सहायता से इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद हम इसे सर्व कर लेंगे। देखिए गर्मा गर्म कटहल के बीज की सब्ज़ी तैयार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और tasty लगती है। इसे आप अपने घर में एक बार ज़रूर बनाइएगा और खाइएगा। ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत लाभदायक होती है। Thank you.